आपने भी देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक से अगर लोन ले रखा है तो यह खबर आपके लिए बड़े ही काम की है। इसका कारण यह है कि आपका लोन अब अब आपकी जेब पर भारी पड़ने वाला है और उसके साथ ही आपको महंगा भी पड़ने वाला है। इसका कारण यह है कि बैंक ने अपनी एमसीएलआर में बढ़ोतरी कर दी है दोस्तों। और ये क्या पूरी खबर है, चलिए देख लेते हैं। बहुत बुरी खबर उन लोगों के लिए जो एसबीआई में लोन ले रखे हैं और जो एसबीआई से जिनका लोन चल रहा है, एमसीएलआर बढ़ने से क्या क्या होने वाला है, क्या क्या नुकसान होने वाला है, फ़ायदा नहीं, क्या क्या नुकसान होने वाला है वो चलिए बताता हूँ। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को शेयर करना। सबसे पहले बता दूं कितना एमसीएलआर बढ़ेगा दोस्तों। तो जो एसबीआई की रिपोर्ट है उसके मुताबिक ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव फीसदी का इजाफा किया गया है। बैंक ने एमसीएलआर की दरों में इजाफा कर दिया है। शुक्रवार को बैंक की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक MCLR marginal cost of funds based lending rate की दरों में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट का इजाफा कर दिया गया है दोस्तों। बैंक के इस फैसले से लोन की ब्याज दरों में भी इजाफा ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अच्छा, अब ये होता क्या है वो भी देख लेते हैं दोस्तों। ये पंद्रह जुलाई से लागू होगी। पहले बता दूँ आपको, एमसीएलआर पर आठ फीसदी का रेट है, वहीं एक महीने में बढ़कर इसका रेट आठ पॉइंट पंद्रह फीसदी हो गया। इसके अलावा तीन महीने का रेट आठ पॉइंट पंद्रह फीसदी है। ये अभी पिछले बार भी बढ़ा था, मतलब कुल मिला के आठ पॉइंट पंद्रह फीसदी कर दिया गया है इसको बढ़ा बढ़ा के। अब दो और तीन साल की दरों में कितना है ब्याज दर दोस्तों, तो बैंक ने क्लियर कर बता दिया कि छः महीने का रेट आठ पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत है और एक साल का रेट आठ पॉइंट पचपन प्रतिशत है, वहीं दो साल का रेट आठ पॉइंट पैंसठ प्रतिशत रखा गया है और तीन साल तीन साल का एम सी एल का रेट आठ पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत रखा गया है दोस्तों। अब एम सी एल आर होता क्या है, तो एम सी एल आर जो है marginal cost of fund based lending rate, यानी कि एम सी एल आर एक मिनिमम ब्याज है जिस पर बैंक ग्राहकों को लोन ऑफर करते हैं। रिजर्व बैंक ने एम सी एल आर को साल दो हज़ार सोलह में पेश किया था। एम सी एल आर rate बैंकों की ओर से निर्धारित किया जाता है। बैंक के लिए हर महीने अपना ओवरनाइट एक महीने, तीन महीने, छः महीने, एक साल और दो साल का एम सी एल आर घोषित करना अनिवार्य होता है, कंपलसरी होता है और इसी के आधार पर कोई बढ़ा सकता है, कोई कम कर सकता है। एस बी आई ने इसको बढ़ाया है। और बढ़ने से क्या होता है दोस्तों, एम सी एल आर में जब भी कोई बैंक इजाफा करता है तो उससे जुड़े हुए लोन जैसे कि होम लोन हुआ, व्हीकल लोन हुआ, इन सभी की ब्याज दरों में इजाफा ऑटोमेटिकली हो जाता है। इन सभी की दरों में ब्याज दर ऑटोमेटिक बढ़ जाता है दोस्तों। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद।